नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में तीन राज्यों में BJP की बम्पर जीत देखने को मिली, जिससे विरोधियों में हड़कंप मच गया। जीत के बाद तीनों राज्यों में BJP ने खास चेहरे को सीएम बनाया, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा एमपी के सीएम की हो रही है, क्योंकि Madhya Pradesh सरकार के नए सीएम मोहन यादव पद ग्रहण करने से लेकर ही एक्शन में है। उन्होंने पहली कैबिनेट में ही जोरदार फैसला लेकर खलबली मचा दी। एक तरफ मोहन यादव मिशन 2024 की तैयारी शुरू कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ मुख्यमंत्री की नजर लापरवाही करने वाले अधिकारियों पर और माहौल बिगाड़ने वाले असामाजिक तत्वों पर भी है। इतना ही नहीं, अब सीएम मोहन यादव के एक्शन से एमपी में सनातन विरोधियों में भगदड़ मचा हुआ है। shajapur में धार्मिक यात्रा पर बड़े बवाल के बाद अब मोहन यादव का गुस्सा सातवें आसमान पर है। सीएम मोहन यादव के एक्शन पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। एमपी के सीएम मोहन यादव का क्यों हुआ पारा हाई? shajapur में धार्मिक यात्रा पर किसने किया पथराव? क्या आरोपियों के मकान पर चलेगा बुलडोजर? कैसे असामाजिक तत्वों को सबक सिखाएगी सरकार? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और सीएम मोहन यादव के हिंदुत्व वाली छवि को ललकारने का काम किया है। ऐसे में अब तो इनका बच पाना बेहद ही मुश्किल है, क्योंकि धार्मिक यात्रा पर पथराव करके इन लोगों ने अपने बुरे दिन की शुरुआत खुद ही कर दी है। आगे बताएंगे आपको कि Lok Sabha चुनाव साधने के लिए क्या कर रहे हैं एमपी के नए सीएम, लेकिन सबसे पहले बताते हैं कि shajapur में क्या और कैसे हुआ। दरअसल Madhya Pradesh के shajapur में उपद्रवियों ने माहौल खराब करने की कोशिश की। बताया जा रहा है कि जिले के सोमवारिया क्षेत्र में राम मंदिर का पूजित अक्षत बांटने के लिए राम श्याम फेरी यानी कि कीर्तन जुलूस निकाली जा रही थी। यात्रा जब हरायपुर क्षेत्र से निकल रही थी तभी असामाजिक तत्वों ने उस पर पथराव कर दिया। अचानक हुए पथराव के कारण अफरा तफरी मच गई, जिससे कुछ लोग घायल भी हो गए। घटना के बाद इलाके में सांप्रदायिक तनाव फैल गया। प्रशासन ने तीन संवेदनशील इलाकों में धारा 144 लगा दी। बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया। मिली जानकारी के मुताबिक shajapur जिले के काछीवाड़ा चौक से शाम सात बजे राम श्याम फेरी शुरू हुई। इसमें हिंदू संगठन से जुड़े युवा लोगों को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का पीला अक्षत बांट रहे थे। युवा श्री राम नाम धुन पर नाचते गाते हुए हरायपुर क्षेत्र से गुजर रहे थे। तभी रात आठ बजे के करीब जैसे ही यात्रा हैप्पी मेमोरियल स्कूल के पास स्थित मस्जिद के पास पहुंची, कुछ असामाजिक तत्वों ने इस पर पथराव शुरू कर दिया। पथराव में एक शख्स घायल भी हुआ।
जैसे ही सांप्रदायिक झड़प की खबर पुलिस प्रशासन को मिली, अधिकारी तुरंत हरकत में आ गए। घटना स्थल पर पुलिस टीमों को रवाना किया गया। घटना के बाद हिंदुवादी संगठनों में भारी नाराजगी भी देखने को मिली। बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता समेत अन्य हिंदू संगठनों के लिए शिकायत दर्ज कराने के लिए थाना कोतवाली पहुंचे। लोग उपद्रवियों पर फौरन कार्रवाई की मांग कर रहे थे। थाने पर हंगामे होने। मामला बढ़ता देख एहतियातन के तौर पर इलाके में बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स को भी तैनात कर दिया गया। इस दौरान पुलिस ने आक्रोशित लोगों को समझाने की भी पूरी कोशिश की। वहीं सूचना मिलने के बाद विधायक अरुण भीमावाद भी मौके पर पहुंच गए। आक्रोशित लोगों ने उनसे उपद्रवियों के मकानों पर बुलडोजर चलाने की मांग कर दी। shajapur विधायक अरुण भीमावाद ने आक्रोशित लोगों को शांत कराते हुए कहा कि पुलिस प्रशासन अपना काम करेगा, उपद्रवियों पर एक्शन जरूर होगा, पथराव करने वाले दोषियों के खिलाफ बुलडोजर की कार्रवाई भी होगी, पुलिस सभी आरोपियों को गिरफ्तार करेगी। वहीं इस मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 24 लोगों के खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज की। पुलिस घटना के वीडियो और फुटेज की छानबीन करके आरोपियों को पहचानने में जुट गई। मामले को गंभीरता से लेते हुए प्रशासन ने जिले के सभी थानों में पुलिस फोर्स को shajapur जिला मुख्यालय बुला लिया। फिर हालात पर काबू पाया गया। वहीं इस मामले में पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है। कई आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। वहीं इस पूरे घटना के बाद से राज्य के सीएम मोहन यादव ने मामले में सख्त एक्शन का आदेश दिया है। बता दें कि मोहन यादव की छवि यूपी के सीएम योगी की तरह ही हिंदुत्व वाली है और सनातन धर्म के साथ किसी भी तरह की लापरवाही मोहन यादव बर्दाश्त करने के मूड में नहीं है। वहीं दूसरी तरफ मोहन यादव ने मिशन 2024 की तैयारी भी शुरू कर दी है। बता दें कि साल 2024 में होने वाले Lok Sabha चुनाव को लेकर BJP ने अपनी रणनीति बनानी शुरू कर दी है। खासतौर पर Bihar में Lalu Prasad Yadav के वोटरों में सेंध लगाने के लिए प्लान तैयार कर लिया गया है। इसी के तहत माना जा रहा है कि madhya pradesh के सीएम मोहन यादव Bihar के दौरे पर 18 जनवरी को आ रहे हैं। हालांकि कहा जा रहा है कि यह राजनीतिक दौरा नहीं है, लेकिन सियासी हलचलों में चर्चा होने लगी है कि लालू यादव के वोटरों में BJP ने सेंध लगाने की रणनीति अब बना ली है। दरअसल 18 जनवरी को पटना में श्री कृष्ण चेतना विचार मंच की ओर से आयोजित सम्मान समारोह कार्यक्रम में madhya pradesh के मुख्यमंत्री मोहन यादव को सम्मानित किया जाएगा। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता श्री कृष्ण चेतना विचार मंच के अध्यक्ष न्यायमूर्ति राजेंद्र प्रसाद करेंगे। विचार मंच की ओर से पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई और बताया गया कि यह पूरी तरह से सामाजिक मंच है और राजनीति से इसका कोई लेना देना नहीं है। वहीं प्रोफेसर अनिल कुमार ने बताया कि यह एक गैर राजनीतिक मंच है और इसमें सभी राजनीतिक दलों के यादव समाज से जुड़े लोग शामिल होंगे। मंच पर मोहन यादव के अलावा यादव समाज के गैर राजनीतिक लोग होंगे। यादव समाज से अब तक सबसे अधिक पढ़ा लिखा व्यक्ति कोई madhya pradesh का सीएम बना है। उन्होंने कहा कि साइंस में मास्टर्स और एमबीए करने के बाद उन्होंने एलएलबी और पीएचडी किया है।
ऐसी शैक्षिक योग्यता के साथ वह सीएम बने हैं तो यादव समाज काफी गौरवान्वित महसूस कर रहा है। इस उपलब्धि के लिए उन्हें सम्मानित करने के उद्देश्य से इस कार्यक्रम को आयोजित किया जा रहा है, जिसमें यादव समाज के विभिन्न संगठन आकर मोहन यादव को सम्मानित करेंगे। गौर करने वाली बात यह है कि madhya pradesh में नई सरकार अब करीब एक महीने पुरानी हो गई है। 13 दिसंबर को मोहन यादव ने madhya pradesh के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। मोहन के सत्ता संभालते ही यह साफ था कि Lok Sabha चुनाव में अब अधिक समय नहीं बचा है। ऐसे में सरकार के लिए तुरंत एक्शन और एग्जीक्यूशन की चुनौती होगी। मोहन सरकार शुरुआती करीब एक महीने के सफर में ही इसी ट्रैक पर चलती हुई नजर आ रही है। मोहन सरकार ने इस तरह से काम किया है कि मोदी का विजन और Lok Sabha इलेक्शन दोनों को साधा जा सके। चार संभाग के मुख्यालयों पर मोहन कैबिनेट की बैठक होगी। महाकौशल के जबलपुर में एक कैबिनेट हो चुकी है। बाकी तीन कैबिनेट मीटिंग मालवा निमाड़ क्षेत्र के उज्जैन, ग्वालियर, चंबल के ग्वालियर और विंध्य क्षेत्र के रीवा में होनी है। उज्जैन मुख्यमंत्री मोहन यादव का गृह क्षेत्र भी है। अब अलग-अलग संभाग में कैबिनेट मीटिंग के जरिए सरकार की रणनीति यह संदेश देने की है कि हम हर क्षेत्र को समान रूप से तरजीह दे रहे हैं। सूबे के किसी भी अंचल की उपेक्षा नहीं की जाएगी। सरकार ने इस कदम के साथ ही यह भी साफ कर दिया है कि आदिवासी वोट बैंक को अपने पाले में करने की, अपने पाले में बनाए रखने की कवायद जारी रहेगी। मोहन सरकार गठन के बाद से ही लगातार हिंदुत्व पर फोकस कर रही है। 22 जनवरी को अयोध्या में श्री राम लल्ला की भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होनी है और उससे पहले यह संभावना है कि मोहन कैबिनेट की एक मीटिंग चित्रकूट में भी हो सकती है। चित्रकूट का भगवान राम से भी कनेक्शन है और madhya pradesh सरकार राम वनगमन पथ का निर्माण भी करा रही है। madhya pradesh के विंध्य क्षेत्र के सतना जिले में स्थित चित्रकूट सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, धार्मिक और पुरातात्विक महत्व रखता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम ने वनवास के 14 में से 11 साल चित्रकूट में बिताए थे। कैबिनेट की एक बैठक 14 जनवरी को उज्जैन में होनी है। उज्जैन के बाद ओरछा और मैहर में कैबिनेट बैठक की तैयारी है। madhya pradesh के धार्मिक स्थलों में सीएम की कैबिनेट बैठक से हिंदुत्व को लेकर सरकार का बहुत ही क्लियर मैसेज है। मोहन सरकार ने अपने पहले ही फैसले में लाउड स्पीकर की तेज आवाज पर लगाम लगा दी। धार्मिक स्थलों और अन्य सार्वजनिक स्थलों पर लाउड स्पीकर की आवाज निर्धारित डेसिबल के अंदर रखनी होगी। इसके साथ ही सरकार ने खुले में अंडे और मांस की बिक्री पर भी रोक लगा दी है। यह दोनों फैसले हिंदुत्व के मुद्दे पर मोहन सरकार का लाउड मैसेज बता रहे हैं।
तो मोहन यादव के नेतृत्व वाली madhya pradesh की नई सरकार को करीब एक महीने होने को है। इस कम समय के कार्यकाल में ही मोहन सरकार के एक्शन ने हिंदुत्व से चाहत के साथ साथ कई मैसेज दे दिया है। सरकार के कामकाज पर पीएम मोदी के विजन और Lok Sabha इलेक्शन को साधने की रणनीति की छाप भी नजर आ रही है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।